इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको पता चलेगा कि आप भी बड़ी आसानी से अपने घर के पोट या कंटेनर में lemon grass को आसानी से लगा सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को पुश कर दीजिए और साथ ही सभी नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। तो चलिए अब देखते हैं कि किस तरीके से आप भी बड़ी आसानी से अपने घर के गमलों में lemon grass को कैसे लगा सकते हैं। lemon grass को पोट पे लगाने के लिए सबसे पहले तो हमें उसकी एक कटिंग चाहिए या उसकी एक रूट चाहिए जिसको हम आसानी से दूसरे गमले में लगा सकें। तो मैं एक lemon grass की एक रूट को इस पोट में से निकाल कर दूसरे पोट में लगाऊंगा। उसके लिए कुछ lemon grass की रूट्स को मैं यहाँ से निकाल दूंगा। वैसे आप चाहें तो lemon grass को सीड से भी लगा सकते हैं, लेकिन इसकी रूट या इसके एक छोटे प्लांट्स या सीडलिंग से lemon grass को लगाना बहुत आसान रहता है और ये बहुत ही जल्दी ग्रो होता है। lemon grass को लगाने के लिए मैंने उसका एक पौधे को उखाड़ लिया है और अब मैं इसको ज़मीन में या गमले में गाड़ दूंगा जहां पर ये और ग्रो होता रहेगा। इस तरीके से ये यहाँ पर ये बहुत जल्दी फैल जाता है और lemon grass काफ़ी उपयोगी प्लांट है। इसको आप कोई डिशेस में यूज़ कर सकते हैं और ऐसे mosquito रिपेलेंट भी इस lemon grass का यूज़ करा जाता है। तो lemon grass को ट्रांसप्लांट करने के पहले आप जो उसका ऊपरी हिस्सा है उसको काट दीजिए ताकि प्लांट को ग्रो होने में या इसकी रूट को फिक्स होने में मदद मिलेगी। तो अब ये lemon grass का पौधा ट्रांसप्लांट करने के लिए तैयार है और इसी तरीके से मैंने कुछ और lemon grass को काट के रख लिया है और अब मैं इसको ग्राउंड में या कंटेनर में ट्रांसफ़र कर दूंगा, वहां पर ये फर्दर ग्रो होता रहेगा। तो ये बहुत ही अच्छा एक medicinal plant है और इसका यूज़ कई रेसिपीज़ में भी किया जाता है और ख़ास तौर पर ये mosquito repellent plant है। इसका उपयोग कई मच्छरों को भगाने वाले प्रोडक्ट्स में भी किया जाता है। तो आप चाहे तो इसको घर में बड़ी आसानी से लगा सकते हैं और चाहे तो जब आप इसको बॉडी पे रब करेंगे तो ऐसे mosquito रिपेलेंट ये काम करता है।
तो अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इसको हमें ग्राउंड में या कंटेनर में ट्रांसप्लांट करना है, वहाँ पर ये आगे ग्रो होता रहेगा। Mosquito repellent lemon grass के दो प्लांट को मैंने किचन गार्डन की ज़मीन में लगा दिया था और जो एक प्लांट है इसको मैं ट्रांसप्लांट करूँगा उसको मैं एक कंटेनर या पोट में लगा देता हूँ। तो फिर आगे देखेंगे कि इसकी ग्रोथ कैसी रहती है। तो जब भी कोई भी पौधा किसी गमले में ट्रांसप्लांट करें या ज़मीन में ट्रांसप्लांट करें तो उसको ट्रांसप्लांट करने के बाद पानी ज़रूर दीजिए। तो अब मैं इसमें पानी दे देता हूँ। और इस lemon grass को कुछ दिन और लगेंगे क्योंकि इसके रूटिंग सिस्टम को इसमें डेवलप होने में थोड़ा समय लगेगा। फिर आप देखेंगे कि इसकी ग्रोथ होने लगेगी। तो जैसे मैंने पहले आपको बताया था, मैंने इसको लगाने के पहले इसको काट दिया है ताकि जो भी इसकी एनर्जी हो वो इसकी पत्तियां ना ले पाएँ और और इसकी जड़ों को फैलने में ज़्यादा मदद मिले, इसलिए भी मैंने इसके ऊपरी पोर्शन को ट्रिम कर दिया था। तो आप कुछ दिन वेट करिए, फिर मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कि इसकी ग्रोथ lemon grass की कंटेनर या पोट में कैसी होती है। lemon grass को इस पोट के अंदर लगाने के लिए मैंने जो सोइल मिक्स का यूज़ करा है, आधा भाग सॉइल का है और आधा भाग जो घर में ही तैयार कचरे से कंपोस्ट है उसका है। और मैंने lemon grass को लगाने के लिए जो पोट का सिलेक्शन करा है उसकी हाइट करीब चौदह इंच होगी और ये डाया करीब इसका दस इंच है। तो अब इस पोट में ये आगे lemon grass ग्रो होता रहेगा। फिर जब ये प्लांट पूरी तरीके से विकसित हो जाएगा तब आप इसका प्रयोग या तो ऐसे mosquito repellent के रूप में कर सकते हैं या इस lemon grass को आप कई recipes हैं उसमें भी इसका इस्तेमाल आपके घर के किचन में कर सकते हैं। अब lemon grass के दूसरे प्लांट को गार्डन की सोइल में लगाऊंगा। उसके लिए मैंने एक होल डिग कर लिया है और इस होल में इस lemon grass के प्लांट को रखने के बाद मैं इसमें पानी दे दूंगा। फिर देखेंगे कि इस ग्राउंड में लगे हुए प्लांट की ग्रोथ कैसे होती है। इस lemon grass को इस कंटेनर में लगाए अब दो महीने से ज़्यादा हो गया है। तो जैसे आप देख रहे हैं कि इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो रही है। और मैंने नीचे ग्राउंड में भी lemon grass को लगाया था, पर वहाँ पर शायद उसकी ग्रोथ उतनी अच्छी नहीं, क्योंकि जिस जगह पर मैंने lemon grass को लगाया था वहाँ पर पर्याप्त मात्रा में सनलाइट नहीं आ रही थी। इस कारण से उसकी ग्रोथ जैसा कि इस कंटेनर में हो रही है उस तरीके से नहीं हुई, क्योंकि ये कंटेनर दिन भर धूप में रखा रहता है, इसलिए इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। तो कुछ दिन बाद देखेंगे हम कि जब ये पूरी तरह से lemon grass इस कंटेनर और जो ज़मीन में लगाया था वो ग्रो हो जाएगा।
तो जैसा आपने देखा कि पोट में लगे हुए lemon grass की ग्रोथ तो काफ़ी अच्छी है, और अब देखते हैं कि ग्राउंड में जो मैंने lemon grass का प्लांट लगाया था उसकी ग्रोथ कैसी है। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि इस पोर्शन में सनलाइट उतनी अच्छी नहीं आती, इसकी ग्रोथ इसलिए थोड़ी स्लो है। और अभी आप जो वीडियो क्लिप देख रहे हैं वो करीब ढाई महीने बाद की है। तो अब ग्राउंड में लगा हुआ प्लांट lemon grass का ये भी अच्छी तरीके से ग्रो हो रहा है। तो इस तरीके से आप चाहें तो पोट और ग्राउंड दोनों ही जगह पर lemon grass को बड़ी आसानी से अपने घर में लगा सकते हैं। जिस lemon grass को गमलों में ट्रांसप्लांट करा था उसको अब ट्रांसप्लांट करे करीब पाँच महीने हो गए हैं। तो जैसे आप देख रहे हैं कि ये इस पोट में पूरी तरीके से फैल गया है। तो इस तरीके से अगर आप भी lemon grass को गमलों में लगाते हैं तो वो आसानी से हो जाएगा। और lemon grass एक ऐसा हर्बल प्लांट है जिसका उपयोग घरों में आमतौर पर किया जाता है। तो इस तरीके से आप भी चाहें तो आसानी से lemon grass को गमलों में लगा सकते हैं। आशा करता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आप आसानी से अपने घर के pots और कंटेनर में lemon grass को लगा सकते हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए, अन्य गार्डनिंग करने वालों से शेयर कीजिए। इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मैं फिर मिलूंगा किसी एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपने घर में गार्डनिंग को एंजॉय करते रहिए।